Hello everyone, welcome to our channel IndoLogus. तो आज हमारा साइंस का टॉपिक है ब्लड पे। आपको पता है कोई भी एग्ज़ाम, अगर भारत में कोई भी एग्ज़ाम चल रहा है, चाहे वो सेंटर का हो या फिर स्टेट का हो, साइंस के क्वेश्चंस तो पूछे ही जाते हैं। साइंस के क्वेश्चन में सारे टॉपिक्स जो मैं कवर कर रही हूँ, सारे टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आज उन्हीं में से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं ला रही हूँ ब्लड पे, जो हमारा रक्त होता है उस पर। ठीक, बाकी अगर आपने नहीं देखी इससे पहले मेरी जितनी आ चुकी हैं वो भी ज़रूर देखना आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत हेल्पफुल क्वेश्चंस डाल देखे मैंने आप लोग के लिए। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं। So the first one is which instrument is used to measure blood pressure. रक्तचाप मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? आपको पता है हर कुछ नापने के लिए कुछ ना कुछ होता है, वैसे ही ब्लड प्रेशर को नापने के लिए क्या होता है? स्फेगोमैनोमीटर। ठीक, अब थोड़ा ऑप्शन पे आ जाता है लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर से क्या नापा जाता है? डेंसिटी ऑफ मिल्क, मिल्क की डेंसिटी नापी जाती है इससे, दूध की डेंसिटी। ठीक, थर्मोमीटर बहुत वेल नोन है नाम, इससे टेम्परेचर नापने के काम आता है। ठीक, ग्लूकोमीटर, इससे ब्लड शुगर नापा जाता है, ब्लड शुगर नापा जाता है, जैसे डायबिटिक पेशेंट जो होते हैं उनका ब्लड शुगर ग्लूकोमीटर से नापा जाता है। ठीक, नेक्स्ट है in which part of the body is blood produce. रक्त का निर्माण शरीर के किस अंग से होता है? तो रक्त का निर्माण अपने बोन मैरो से होता है, जो अपना बोन मैरो होता है उससे ही रक्त का निर्माण होता है। ठीक, नेक्स्ट है haemophobia is the fear of. Haemophobia किसका फेयर है? तो हेमोफोबिया है ब्लड का। देखो हेमो से बना, हेमियो से बना हीमोग्लोबिन, इसकी स्पेलिंग तो यही होती है, होती नहीं होती हीमोग्लोबिन। तो हेमियो मतलब ब्लड, हेमियो मतलब ब्लड, तो हेमियो मतलब ब्लड। ठीक, और वैसे ही थोड़ा ऑप्शन और में आते हैं, हेमियो का तो हमें पता चल गया ब्लड। ठीक है, डार्कनेस, जिसको डार्कनेस अंधेरे से डर लगता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं नेक्टोफोबिया, नेक्टोफोबिया। ठीक, अब जिसको वाटर से डर लगता है उसको बोलते हैं हाइड्रोफोबिया बोलते हैं, या तो हाइड्रोफोबिया बोलते हैं, फोबिया तो डर हो गया जो सबके पीछे आता है। ठीक, या फिर एक्वाफोबिया बोलते हैं। ठीक, और हाइट से जिसको डर लगता है उसको एक्रोफोबिया बोलते हैं। ठीक, एक्रोफोबिया बोलते हैं। ऐसे ही सारे इंटरेस्टिंग या फिर साइंस से रिलेटेड कोई भी स्टडीज़ हो, ऐसे फोबियाज हो, सारे आपको हमारे दूसरा चैनल जो है Knowledge Rising Hub उसमें भी देखने को मिलेंगी। मैं उसमें भी ऐसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस लेके आते रहती हूँ और हर सब्जेक्ट में लाती हूँ, सिर्फ साइंस में नहीं, कोई भी सब्जेक्ट हो कॉम्पिटेटिव लेवल का हर सब्जेक्ट में लेकर आती रहती हूँ मैं। आप वो चैनल भी जाके हमारा देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत हेल्पफुल होगा आप लोग के लिए। ठीक, इसमें तो मैं आपका गो थ्रू करवा ही रही हूँ, साइंस में आपकी इतनी स्ट्रॉन्ग बना दूंगी लास्ट तक कि आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा हर एग्जाम के लिए। ठीक है, उस चैनल को भी जरूर देखना, उसमें भी बहुत आपको सीखने को मिलेगा बहुत कुछ। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है who perform the task of capturing oxygen in the blood.
रक्त में ऑक्सीजन ग्रहण करने का कार्य कौन करता है? तो वो करता है हेमोग्लोबिन करता है, ठीक है। तो haemoglobin perform the task of capturing oxygen in the blood, ठीक। और जो हमारा रेड कलर होता है वो भी किसकी वजह से होता है? हीमोग्लोबिन की वजह से ही होता है, ठीक है। जो हमारा लाल रंग होता है ना खून का, वरना खून का पीला रंग क्यों नहीं होता, सफ़ेद रंग क्यों नहीं होता है? क्यों? क्योंकि ये हीमोग्लोबिन में ही होता है ऐसा, हमारा हीमोग्लोबिन की वजह से ही हमारा ब्लड का कलर रेड कलर का होता है, ठीक। नेक्स्ट है which cells in a body are popularly known as soldier of the human body. हमारे शरीर को किन कोशिकाओं का लोकप्रिय रूप से मानव शरीर के सैनिक के कहा जाता है? अब बताओ, the soldier of human body किसको बोला जाता होगा? किसको बोला जाता है? व्हाइट ब्लड सेल्स को बोला जाता है, ठीक। क्यों? क्योंकि जो अपना व्हाइट ब्लड सेल्स होता है ये इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने में और जितनी भी डिजीजेस होती है हमारे बॉडी में उससे फाइट करने में हेल्प करता है। अब देखो जो सोल्जर हैं वो फाइट ही तो करते हैं ना, हमारे देश की रक्षा के लिए वो फाइट करते हैं, ठीक है, हमेशा तत्पर खड़े रहते हैं। वैसे ही हमारे शरीर के वाइट ब्लड सेल्स भी हमेशा तत्पर खड़े रहते हैं किसी भी डिजीज़ से लड़ने के लिए और हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, हमें सेफ रखने के लिए, हमें हेल्दी रखने के लिए, ठीक। तो वाइट ब्लड सेल्स क्या हो गया, इम्यूनिटी प्रोवाइड कराता है हमारे शरीर को, ठीक। अब दूसरा आता है ईस्नोफिलिक्स। ये क्या होता है? ये जैसे एलर्जिक रिएक्शन होता है उससे फाइट करने में हेल्प करता है, ठीक। रेड ब्लड सेल्स क्या होता है? ये carrier of oxygen and carbon dioxide, ये का ऑक्सीजन का कैरियर होता है, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करने में हेल्प करता है, ठीक। बेसोफिल्स क्या होता है? बेसोफिल्स जो पैरासिटिक इन्फेक्शंस होते हैं उनसे फाइट करने में हेल्प करता है ये, ठीक है। सारा गो थ्रू कर लिया, गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है blood does not coagulate inside the body due to presence of. रक्त किसी उपस्थिति के कारण शरीर के अंदर जमा नहीं होता है, किसकी उपस्थिति के कारण? तो हेमा हेपरिन के कारण, ठीक है। Heparin is the most powerful anticoagulant, ये एक मोस्ट पावरफुल एंटीकोगुलेंट होता है हमारी बॉडी का, ठीक। तो ये क्या करता है? It is secreted by the basophil cells. ये किसके द्वारा सीक्रेट होता है? बहुत बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। बेसोफिल सेल्स के द्वारा ये सीक्रेटेड होता है और ये एंटीकोगुलेंट होता है, बहुत ही पावरफुल एंटीकोगुलेंट होता है, तो इसीलिए शरीर के अंदर कुछ भी जमा होने से बचा लेता है, ठीक। नेक्स्ट है ब्लड इज अ, ब्लड क्या है? तो ब्लड एक हमारा कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है, because it has a matrix, ये मैट्रिक्स होता है इसमें, ठीक है, मैट्रिक्स होता है, इसीलिए इसको पूरा क्या बोलते हैं, कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं, ठीक है, एक दूसरे से कनेक्टेड रहता है।
नेक्स्ट है what is the main function of white blood cells. अभी मैंने बताया व्हाइट ब्लड सेल्स हमारे शरीर का सोल्जर है। क्यों? क्योंकि वो लड़ने में हेल्प करता है, बिल्कुल फाइट करने में हेल्प करता है, हमको हेल्दी रखने में हेल्प करता है। तो वो क्या करता है? Fight to fight against infection, कोई भी संक्रमण से लड़ने के लिए हेल्प करता है। नेक्स्ट है ब्लड ग्रुप वर डिस्कवर बाय। ब्लड ग्रुप किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था? तो लैंडस्टेनर के द्वारा अपना ब्लड ग्रुप जो था वो डिस्कवर किया जाता। हर चीज़ साइंस कुछ ना कुछ किसी के द्वारा डिस्कवर किया जाता है। तो जो लैंडस्टेनर थे उन्होंने ब्लड ग्रुप कराया था, ठीक। नेक्स्ट है the pH of human body is, हमारे ह्यूमन बॉडी का पीएच कितना होना चाहिए? Seven point four, seven point four तक हमारा ह्यूमन बॉडी का ब्लड का पीएच होना चाहिए। नेक्स्ट है blood leaving the liver and moving towards the heart has a higher concentration of. रक्त यकृत को छोड़कर हृदय की ओर बढ़ने पर डैश की उच्च सांद्रता होती है। तो किसमें? बाइल पिगमेंट्स में, ठीक है। और जो लीवर होता है वो बाइल जूस सीक्रेट करता है, ये भी मैं बहुत बार बता चुकी हूँ आपको, ठीक है। हमारा जो Digestive System का इतना डिटेल में वीडियो चला था उसमें भी मैंने बताया था, ठीक। आगे देखते हैं, Dash is a condition in which there is a deficiency of red cells or of hemoglobin in the blood. अब देखिए बोलते हैं जब खून की कमी हो जाती है, मोस्टली ये औरतों में होती है, वुमेन्स में होती है, खून की कमी हो जाती है, ठीक, तो उसके में क्या होता है? अनीमिया बोलते हैं ना, अनीमिया की शिकायत हो गई, लो हीमोग्लोबिन हो गया, तो क्या होता है? एनीमिया, ठीक है। जब रेड ब्लड सेल्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो उसको अनीमिया बोलते हैं। नेक्स्ट है prothrombin responsible for clotting of blood is release by. रक्त के थक्का जमा करने के जिम्मेदार प्रोथ्रोम्बिन किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो किसके द्वारा जारी किया जाता है? ब्लड प्लेटलेट्स के द्वारा, ठीक है। और इसको ब्लड प्लेटलेट्स को और क्या बोलते हैं? थर्मोबोसाइट्स, ठीक है। ये मेनली ह्यूमन ब्लड में पाया जाता है और मैमल्स में पाया जाता है। इसमें कोई भी न्यूक्लियस नहीं होता है और ये बोन मैरो में जगह बनाता है, ठीक, पता चल गया। और प्रोथ्रोम्बिन जो अपना है it release by the blood platelets, important है ये सुन लेना, ठीक। और जो Vitamin के, इसके साथ कौन सा Vitamin जुड़ा होता है? Vitamin के। ब्लड क्लॉट्स के साथ कौन सा जुड़ा होता है? Vitamin के। Vitamin के की भी मैं डिटेल में वीडियो लाई हुई हूँ, ठीक है। Knowledge Rising Hub चैनल में मैं Vitamin पे इतनी डिटेल में वीडियो लाई हूँ, अगर आपने देखी होगी तो आप बिल्कुल आंख बंद करके टिक करेंगे उसको, मैं बहुत डिटेल में लेकर आई थी उसमें भी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
Blood is a connecting tissue, अभी मैंने बताया ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है क्योंकि उसमें मैट्रिक्स होता है, ठीक। Blood is a connective tissue embedded in which type of intercellular matrix. रक्त एक संयोजी ऊतक है जो किस प्रकार के इंटरसेलुलर मैट्रिक्स में अंतर्निहित है, तो किस में होता है वो? फ्लूइड में, ठीक। Blood is called a liquid connective tissue, ठीक। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है, because it connect various body tissues and organ together by oxygen, hormone and various nutrients. बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स के साथ, हार्मोन्स के साथ, ऑक्सीजन के साथ ये एक साथ जुड़ा हुआ होता है, इसीलिए इसको कनेक्टिव टिश्यूज बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है the process of blood clotting is called. रक्त के थक्का जमा करने की क्रिया को क्या बोलते हैं? कोगुलेशन बोलते हैं, ठीक। नेक्स्ट है which is the largest blood vessel in human body. मानव शरीर में सबसे बड़ी वाहिका कौन सी होती है? तो वो होती है एरोटा या ऑट्रा बोलते हैं, ठीक। The largest blood vessel in our body is aorta, ठीक। It is a large and long blood vessel which arises from left ventricle of the heart. जो लेफ्ट हार्ट का लेफ्ट वेंट्रिकल होता है ना, उससे अराइज होती है ये एरोटा, ठीक है। पूछा जा सकता है एरोटा कहाँ लाइज करती है, तो एरोटा अपने हार्ट में करती है, उसके हार्ट के लेफ्ट वेंट्रिकल में करती है। नेक्स्ट है which of the following is the universal blood recipient blood group. Recipient पूछ रहा है जो किसी का भी ब्लड ले सकता है, तो वो ए बी है। A B is a universal recipient. और यूनिवर्सल डोनर किसको बोलते हैं? ओ ब्लड ग्रुप वाले को, ठीक। नेक्स्ट है what is the normal blood pressure in human beings. मनुष्य का समान रक्तचाप कितना होता है? तो वो 120 और 80 होता है। अगर 120 से बढ़ गया या 80 से कम हो गया, अगर 80 से कम हो गया तो ब्लड प्रेशर लो है, 120 से बढ़ गया तो ब्लड प्रेशर हाई है। इसीलिए हमारा मानव शरीर का ब्लड प्रेशर 120 से 80 के बीच में होना चाहिए। नेक्स्ट है the blood vessel having smallest diameter in the body is. शरीर में सबसे छोटी व्यास वाली रक्त वाहिना कौन सी होती है? कैपिलरीज होती हैं। मैं Respiratory System में, अपने Digestive System में सब ये बहुत डिटेल में बता चुकी हूँ, ठीक। तो सबसे स्मॉलेस्ट डायमीटर कौन सी होती है? कैपिलरीज होती हैं। नेक्स्ट है human blood contain percentage of plasma. मानव रक्त में प्लाज्मा डैश होता है, कितना प्रतिशत होता है? 55% होता है। 55% ऑफ प्लाज्मा हमारे ह्यूमन ब्लड में प्रेजेंट रहता है। तो यहाँ तक के मोस्ट 20 क्वेश्चन थे। चलिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन में, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चन में डालती ही हूँ एक, जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर से देना, ठीक।
क्या है question? A person with blood group O can receive blood from a person with blood group. रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति डैश रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त प्राप्त कर सकता है। अभी मैंने बताया ए बी अपना यूनिवर्सल रेसिपिएंट है और यूनिवर्सल डोनर अपना ओ है, तो उसका हिसाब लगा के आप मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर से देना। मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन एक डालती ही हूँ, आप लोग के लिए प्रैक्टिस हो जाती है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपने अपनी नेक्स्ट क्लास में।